हिस्ट कर वारी वक्षांग के लिए छो अब वारी दी एक्जाम सो अ मेरे वलो तो अनुसार या नो सस्रीकाल लुग है वेच आप बहुत इंट्रस्टिंग पड़ाँगा जो की पंजाब दी जिए चांग अकार टॉप्सक्रा बिल्कुल चंगी दरा पड़ ले होय पंजाब पंजाब दे कल्चर नुँ जान ले आए पंजाब दे आर्ट ते क्राफ नुसमझाय ते फैस्टिवल नुसमझाय आज दा जो सैशन रहेगा अपना एदे वेच आपा पंजाब दी जोग्रफी नु करना है पंजाब दी जोग्रफी बहुत ही इंट्रस्टिंग टॉपिक रन्द है तो एदे वीच ए बहुत ही वास्ट टॉपिक है ते नुँ अपा एक प्रिसाइस तरीके देनाल चांगे तरीके देनाल नु कवर करांगे पंजाब देखांगे हैं पंजाब दी जो अपनी बेसिक ऑफ पंजाब दे वारे अपपा पढ़ई दी स्वonnaise कपादा अपडेनाल आप पंजाब द देखांगे फिस्टोब करेंगें होनी अनले लेक्प्र। अपन बेसिक ऑफ पंजाब दे बारे अपा पढ़ांगे सब तो पहला जो अर्थ देखिए इंडिया लाइज इन नौर्थ इस्टरन हेमिस्वेर एपा जोग्रफी दी क्लास दे विच भी पढ़े हैं इंडिया नॉर्थ इस्ट डे भिच लाई करते हैं इंडिया ऑफ ट्रॉफ एंसर निकल दियाए सो पंजाब जो है है ट्रॉफ ऑफ आँकेंसर दे उपर पैंदे त्यों आप इंडिया दे नक्षत दे देखिए पंजाब नूँ पंजाब लाइज इन नौर्थ वेस्ट ऑफ पंजब हो आप देखे पंजाब इंडिय की नौर्थ वेस्ट चाहरं लेंदयें It Is यह नर्थ वेस्ट ओफ इंडिया बाहुत इंपॉट नबस ने सिंपन्जाब रहे से सुभी कि çी की है। जो पंजाब है एक कि दे लूटी इंटरनेशनल बांटरी पाकिस्तान दे नाल है जो की आज दे लेंदे पंजाब दे जुड़ती है ञें चरदा पंजाब अदर लेंदा पंजाब आपस चे बांटरी टच कर दा है दूजरा इंपॉडेंट पॉइंट पंजाब दी जो बाउंटरीज एंटरनेशनल देनाल स्टेट बाउंटरीज भी याद रखने हैं सो स्टेट बाउंटरीज देखे जैपन नॉर्थ देख देख देहिए जम्मू कश्मीर यूने टेरिटरी नल टच करता है नॉर्थ दू नॉर्थ इस्ट वाल देखांगे हिमाचल परदेश इस्ट वाल आपा देखांगे कैपिटल चंडीगड आंदी हैं साउथ वेस्ट वाल साउथ इस्ट वाल आपा देखांगे हरयाना टच करता हैं साउथ वेस्ट वाल आपा देखांगे राजस्तान टच करता ह तो यह सानू बाउंडरीज नूँ चंगी जादा समझना है बाउंडरीज तो भी कोश्चन पुछे जा सकते ने यह जोगरफी नूँ समझें चे बहुत जादा हल्प करूगा अब जोगरफी में तो प्रॉपरली पिछे सारी वीडियो चंगे देखो तो पहला जोगरफी चं पंजाब दी पढ़ते हैं पंजाब जो की पर्शीयन नेमरल पने पंच आब अब मतलब पांच द्रिया दोवानु जोड़ मिनिंग जो इद आवर्ड मिनिंग बनेगा पंच आब लेको पांच द्रिया केडए कीड़ेने इदे जेलम चनाब रावी सत्लुज ब्यास ठीक है पांच दर्यात उसी च्रमिमताई याद रखने लेकिन अच आजदे दी गाल्ट करीए अप म। ऍर्षैंव है अले ढरी याओ नर्टना भालिव दो रaskaखले श्राषयल है कि अलंकर आपके Performance इननों चंगी जरा हुन तुसी याद रखना है हुन देखो जो आज डिस्ट्रिक ने इननों चंगी जरा किता समझांगे पहला आज तेने रीवर्स नो तुसी देखो मैं आप तेने रीवर्स ने सब्तों पर रावी ओधे नीचे ब्यास थे थल्ले आओगी सतलुच हुन इसर बटाला मजीठा हर गोबिंदपूरा कादियां डेरा बाबा नानक पठान कोट नारोवाल तरम तरम साहिब इस सारे इतने फेमेंट शैर ने ठीक है तो याद रखने एक इंदर नू पहिंदा माज्जा सो माजी वाली रीजन नों क्या जंदा है पंजाब जो सतलुच दॉट नौर्स दे रहते सो शतलुच नौर्स दिख पहला क्या ज़नना सी माज़ा रीजन ठीक है पहला अद्धा के दन दे सी लेकिन होन आपा दो आपा रीजन वी विच्छ समझना जडें माजी अले ने ओ उधा माजी उप बोली बोल देने ते माजी आपा पढ़ी सेगी कि माज़ी इक टकसाली थे केंदरी बोली है ठीक है तो याद रखना है उप बोली या भी अपप पढ़ चुके हों हैं तो इननों चंगे तरह याद रखियो ब्यास ते सतल दे वीच जगे उननों दो आप केंदे हैं अभी पर्शियन वर्ड हो गया लैंड ऑफ टू रिवर्स ठीक है अधा कमांगे अपका हुन एदे वीच शैर देखो केड़े केड़े आंदे ने जलंदर कपूर्थला नवा शैर फिर उस्तोबाद मुकेरियां आ सार सब्सक्राइब करते हैं दुझ्जा तुसी इंपॉर्टन पॉइंट एवी याद रखना है कि जो द्वाबा रीजन है और रीजन क्या जन्दा पंजाब दा क्योंकि एदे विच बहुत ज़्यादा अबादी द्वाबा रीजन दी बाहर ले देशां दे विच रंदी है तो इस घए लिएल सब्सक्राइब नुन देशां पंजाब कि आपन्जाब दे रीजन सब्सक्राइब नुन मुगल काल दे सरहंद रीजन वह जांद दा सिसारहंद ही जो कि इस्ट पंजाब तशी याद रखने अचदे पंजाब दे रिच जो जीले आं देने लुध्यान मांसा फजिलका फिरोजपूर मोगगा सो इस सारे कि इने इतो दे इंपोर्टन्ट जिले होन एक रिसेंटली नवा जिला बनेया पंजाब दा डैट इस मलेर कोटला जो कि संगरूर तो कटके बनाया है सो यह भी तुसी याद रखोगे मालवे वेची ही पैंदा है इंपोर्टनट जिले ने पंजाब देमालवे रिजन दे इहें अपा पड़े एक बेसिक ओवरव्यू जिदे वीचे अपँपनजाब दे जिले आं बारे संजेया दरयामा बारे संजेया पंजाब नाम दे बारे संजय अलग अलग जो तेन्ना रिजन जो मैं तो समझा हैने सब तो पहला देखो आपा बेसिक की की पाड़ चो के हैं रिवर्स ठीक है विच डिस्टिक्स पूरे पंजाब दे एरिया गल करा पूरे पंजाब दा जो एरिया है डाट इस फिफ्टी थाउजन थ्री हंडड़ सिक्टी टू किलो मेटर स्केर जो की नाइंटीन थाउजन फॉर हंड़ फोटी फाइव माइल से स्केर दे बराबर है यह याद रखनी है कि पंजाब दा एरिया जे किलो मीटर स्केर चो पुछा जाए ओ किना पहन दा है पंजाब यार ते पंजाब दे एरिया दि निए पंजाब दा इरिया पूरे इंडिया थे संद पंजाब दी जो जमीन पंजाब दा एंडिया दा किन्ट परसंट है यह यह 0.53 एकग पॉंजाब परसंट है जो कि purity ब्सक्रत सब तो बर्ड़ा स्टेट है इंडियान इज क Face अर्ड़ें पंजा निशहीं पॉपुलेशन दी गल करिया यार 11 सेड्सेस दे अकॉर्डिंग पंजाबी पोपुलेशन से कि इह बोपुलेशन कनी यिसाविशन 1000ी मिल्यंव 20 अग होग दस युक तक रही नदक्रीबट करीव heck ङाय आपर रफली कह सकते हैं पंजाब दी जो पॉपुलेशन है वो पॉने तिन करोड दे बराबर सेगी जो कि इंडिया दा 16th largest populated state बंदा है ठीक है इंडिया दा 20th largest state according to size है पंजाब वेराज 16th largest state according to population है पंजाब याद रखनी है पंजाब वीच रिसेंटली 14th मैं 2021 नवा डिस्टिक बनाया है डाट इस मलेर कोटला जो कि पंजाब दा 23rd district है इस डिस्टिक दे वीच पॉपॉलेशन मुस्लिम्स दी है तुसी याद रखना है नवा जीला जो पंजाब दा बनाया डाट इस मलेर कोटला वेरी वेरी इंपॉर्टन नेक्स्ट अगे देखो पंजाब दी जो राजदानी है पंजाब दी जो कैपिटल है यह चंडिगड ह जो कि पंजाब ते हर्याना दी संजी कैपिटल है याद रखोंगे पंजाब दी कैपिटल चंडिगड है पंजाब दा जो लेटिटीटूड नल टे लॉंगिटूड एक्स्टेंट यह याद रखना बहुत जरूरी है सब तो पहला देखो पंजाब पंजाब उन इंडिया जो सिगा नौर्थ इस्ट ओफ वर्ड सिगा नौर्थ इस्टन हमिस्वेर चे पैंदा सी इट में पंजाब देवी लाटिटूड लॉंगिटूड अंगल नौर्थ इस्ट ते ही पैंड गये होन जे मैं गलोब बनाना गलोब दे वीच सेंटर ने है एक्कवेटर दिगरी तो लेके 29.30 डिगरी नौर्थ तो लेके 32.32 डिगरी नौर्थ तक है तो पॉइंट तो सी चंगी तरह याद रखने पंजाब दा लेकिटूड अंगल एक्सटेंट किना वेर्स लॉंगिटूड नली गाले करिये इंडिया लाइज इन इस्टन हमिस्वेर इस्टन ह शोओ करांगे आपां इंडिया दे दोनों लॉंगिटूड रॉंगिटूड लीटूड यस्टन हमिस्वेर जी मिलरली पंजाब दे एस्टन जी आंगे तो इन पंजाब दे लॉंगिटूड नलेक्सटेंट किननने 73.55 इस्ट तो 76.50 बेस्ट मतलम 13.55 डिगरी एस्ट तों नौर्थ तो बती पॉइंट बती डिगरी नौर्थ तक लाटिट्यूडनल एक्स्टेंट भी तुसी चंगी तरह याद रखना है यह दो भी कोशन बन सकते हैं बहुत इंटरस्टिंग बहुत इंपॉटन टॉपिक है स्वाइल सो पंजाब्स भी मिट्टी ने बारे जहीं समझना चांदे है पहला स्वाइल हुंदा यह समझ लेने हैं वी और्गानिक मैटर क्या सकते हैं यह विचे वॉटर देखा जाएगा और्गानिक मेटिरियल देख देखे जानके लिक्विट्ट की की है गैसिस्ट की की है और्गनीजम से चेड़े हुं देने सार्य दे कॉंपोजिशन दो अपा मिला के स्वाइल कहने है तो इस अ मिक्स्चर ऑफ और गैनिक मैटर डैट इडिकलूड्स लिक्विड और्गनीजम्स हुमिडिटी एवरिटिंग ठीक है सारे कॉंपोजिशन दो अपा की क्या देनिया स्वाइल स्वाइल जो अर्थ दी क्रस्ट दे जो पाई जान दी है ठीक है ना एदा जिन्हों अब पैडोस्वियर भी क्रॉप्स ग्रों कर सकते हैं दुज्जा स्वाइल का हैबिटेट बन ज होल्डिंग क्पैस्टी हों दी है सो यह बहुत जादा इक तरीक है न्यूट्रियंट्स भी प्रोवाइड करने वाला एक मीडियम बंजन्द है सो पूरा गल करिए स्वाइल नाल ही पूरा फूड चेन वी चलता है जिवे आपा गल करिए फूड चेन दे वीच वी आपा चेन लेकि तो मिल दिया सुर्ण सारे मैली स्वाइल तो ही मिल दे है सो तकरीबन तेरा मुल्ड न्यूट्रियंक्र थैं मेक्रो नूट्रियंट मिल देने सो ले बहुत इंपोरें पढ़ना बहुत जरूरी है लगत गालगरिये स्वाइल दी सो इंडिया चेन ऐसुड ब्लैक सोःल लेटरेट सोईल सैंमी एरिड सोईल मॉंटेनियर सोईल लोमी सोईल बहुत रिखेरी सॉईल पाई जानती है लेकिन आसी पढ़नी है पंजाब दी हुन पंजाब देखो हिमालिया दे फूट हिलस ते है गया सो हिमालीया तो दिर्या आंदे ने तो निकल दिया ने उन्हादा ड्रेनेज जो एरिया कैश्मेंडे़िया पंजाब Kitchen फ यदा लया ने अपंजादे विक्षेल हमालीया दिक गंगेट क्वई क्र्रीर इस्ट वावी साइड टे लेकिन साइड ते इंडस फिर उस दी ट्रीब्यूटरी जो हूं दिया ने जिमें आपका कहते नहीं है जेलम चनाब रावी सतलुच बयास इसारी जो रिवर्स ने इनना दा कैश्मेंट एरिया भी है सो इनना दे कैश्मेंट एरिया जो है ओधे नाल पंजाब दी मिट्टी हुन अपका इनननों समझना है शेर आंदे अकॉर्डिंग के केड़े शेर चीकी है ठीक है ना सो इसारी रिवर्स जड़ी है जिमें मैं तो पहले दास चुक्यां के रावी ते ब्यास दे वीच जो रीजन आंदा है पठान कोट गुर्दासपूर अमरिसर तरंतारन इनना र दिवर्स दे नाल आंदी है सोईल जिमें आपा कहिए के जद दर्या उपरो दी नीचे आंदे है ओ अपने नाल सेडिमेंट सी कठे ले आंदे है तो आंदे आंदे अगे लेयर बाई बनाई जांदे है ते और रीजन दे वीच स्वाइल फॉर्मेशन जो हुन दी है उन्हों समझना है हुँन एदे वीच मैं रेजन वाइस वानु समझान लगा हूं देखो पहला पंजाब देवीच जिमें आपके एनने के ग्रीन रेवलुशन पंजाब लूटा एक सेंटर बने इसी ग्रीन रेवलुशन दा पंजाब दे वीच एल्वील सोयल पाई जान दी है जो क जिन्हों आपके ने बठिंडा मुक्सर फिर नवा शहर नकोदर आवाला जो रीजन है ना पंजाब्दा मीडल सेंट्रल रीजन जो है इते बहुत हाइली फर्टाइल रीजन है पंजाब्दा से पॉइंट तुसी याद रखोगे उन पंजाब्दा जो एरिया पूरे इंडिय यादा 1.53 परसेंट मतलब कोई बहुत ज्यादा अरिया नहीं है पंजाब को सोा छीनियु यह न इंट सीवार्मिंगरुस्य तदे बीचंवार्मिंग टी चनकिया जादा हों दिया सो तुसी होते जिस्त मर्जी तरीके देनाल तुसी विदाउट टेक्नोलजी भी यूज़ कर सकते लेकिन इथे कि यह जगा गाट है तो सानु हाई यील्ड वराइटी सीड्स यूज़ करते हैं पैंड के प्रोडक्शन हूं कंप्लीट कर ली सो प्रोडक्शन जगा गाट है लोमी स्वाइल है कुछ रीजन देविच हाईली फटाइल है कुछ रीजन देविच इननी ज्यादा फर्टिलिटी नहीं है इन्नों आपा एक प्रॉपर वेदेनाल समझांगे जिनना हलता किता हो तो अनुछ समझ आ चुक है पे इंटेंसिव कल्टिवेशन जली जो वदिया क्रोप होंदी होंदी है वीट एंड पैडी हों देखो मैं तो अलाग लग रीजन दे वीच अलग लग टाइपस दे दस्दां केड़ी कड़ी टाइप स्वाइल होंदी है सो ओं थे केड़ा मैटर कंटेंट काट है या ज्यादा है मैं लोग जेना फर्टिल स्वाइल सो सेंडी स्वाइल बहुत इंपॉडेंट स्वाइल है पंजाब रीजन दी यह ज्यादा तर तो अनूप पंजाब दे साउथ वेस्ट दे साउथ रीजन च मिलूगी सो एथे जिड़े शैर आंदे ने जिमें फिरोजपूर मुक्तसर बठिंडा मांसा संगरूर प लोगो कुई बहुत हाइट वाइट लिटी नहीं लोगो मीडियों वाटलेटी एड़ दें बाट बाइडी एडिजन है वं बिकम प्रोड़क्टिव लेकिन आप एड़ प्रॉपर इडिएशन करिए फिर फिर इस प्रोड़क्टिव आप प्रोडुक्टिविटी ले आ सकत फोडर क्रॉप फोडर क्रॉप जो हुंदी है जो इमें आप चारा हो गया आपने जो एनिवल स्लाइब स्टॉप्स देन ले यूज कर दें उन्हों आपा कहने फोडर क्रॉप्स तो एह सारी क्रॉप्स अपा ग्रो कर लेने हैं सैंडी सॉयल देविच इस रीजन जो तो अनु अधिया ने दो में फाजिल का देविच इथे इस वाइल पाई जान दिया डाजर स्वाइल बाकिक कुछ इससे बठिंडा मुक्सर संगरूर ठीक है जिते कि यह जो हुमस हुन दाना स्वाइल बहुत काट है ते नाल ही एदा पी एनपी के एनपी के मलई नाइट्रोजन जाजरा थे फोडर रेदे वीच भी घ्रोव किते यह उत्सी सुनेया हुगा पंजाब देविक के शेर तो अडली कोशन ही है तुसी तरस आप पंजाब एक किस शहर नू वाइट सीटी क्या जानदा है क्योंकि वाइट मतलब कोटन बहुत जादा ग्रोव किती है इस जान द देखो एरिया जो पठानकोट गुर्दासपूर होश्यारपूर नवाशय रोपड या रूपनगर एथे कंडी स्वाइल पाई जान दिये दी स्वाइल इस बैडली एरोड़िड एंड लेस प्रोड़क्टिव सो कंडी स्वाइल जडी हो गयो जादा प्रोड़क्टिव नहीं याद रखना है तुसी देन सिरोजम सिरोजम से इस्टरन हाफ अफ मालवा प्लें जो पंजाब दा मालवा इससा मालवा इस्टरन हाफ हिस्सा जिदे जो लुद्याना संगरूर फटेगड साइब पतेयाला फरीद गोड एले रीजन जो ने हाइली यिल्ड रीजन ने सो इन फॉरेस्ट स्वाइल एक फॉरेस्ट सॉयल जंगली स्वाइल जंगली मिटी सो स्टाणी पत्थर वोंगे उन्हें सेंड़ी सो व्हल होगी जाधातर तक लोंघी गुर्दासपुर शिवालिक रीजिद अवर्षार पुर नमाशार रूप नगर सो रैडिश ब्राउन ट लर्दी तो अन्हों देखे नूं मिल दिया है सो एह सारा तुसी देख्या होगे बैल्ट जडी है पहाडी रीजन नू टच कर दिये तो जिते दुसी पढ़िये एक ता कंडी स्वाइल दुझी फॉरेस्ट स्वाइल याद रखोगे तुसी दैन एद्धी आंदी के सेलाइन स् ठीक है जिदेचे नमगा स्वाइल देविचे नमग दा कंटेंट ज्यादा होंदा सो से लाइन देविच क्लामेट एंथ्रोपोजैनिक एक्टिविटीज एंड मिस्मेनेजमेंट ज्यादा रंदी है हाई परसेंटेज ऑफ सॉडियम गालकारी जो के आपा स्वाइल देवि या मान साथा इस्टरण हिस्सा हो गया गोविंद पूरा हो गया गोविंद गड़ हो गया ठीक है संवा गया अल याद रखूंग के पंजाब्दे। जो की बहुत ही एक टॉपिक इंटरस्टिंग वन्जन दैस चंगी तरह याद रखोंगे पंजाब यह इस टापिक रूँआ स्वाइल स्वाइल वेरी वेरी इंपोर्टेंट अगला टॉपिक अपना है फॉरेस्ट वी बहुत इंट्रस्टिंग टॉपिक है जी आप इंडिया दी गाले करिये इंडिया दी मिलूगा अप्धिया वीच सब ज्यादा डैंस्टी वाइस जे फॉरेस्ट देखियो नौर्स परसंट ले करीव उते जंगल ही है बहुत इंपोर्टन बाजान देने याद रखने ले इंडिया सब्टों का अट जेस्ट वाइस देन्सटी वाइस फॉरेस्ट पॉप्लेशन देखियो पंजाब देवाले ही तो नहीं मिलूगी पंजाब हर्याना वाली साइड क्योंकि य बहुत जाब इंपोर्टन हों देने किसी स्टेट देले किसी देश देले क्योंकि वह बहुत जादा बैनिफिशल हों देने कोमर्शियली भी ते नेचर वाइस दे वी इन्वार्मेंट दे अकॉर्डिंग भी देखिये आपा हून पंजाब दे जंगल बहुत ही काट है ठीक पंजाब दे वी च देखिये आपा फॉरस दी करें पहली कल एह उत्ते पाया जाओं जो की हिमाचल टच करने वाला रीजन है हिमाचल जम्मु कश्मीर नूँ टच करने वाला रीजन है तो अब आप इछे पढ़े ऐसी हिमाचल जम्मु कश्मीर नूँ टच करने वाले जो डिस्टिक ने जीमे की पठान कोट थोड़ा गुर्दास पूर रीजन लगा लो फिर उस्तो बाद होश्यारपुर नवा शहर रुपड सो आले रीजन दे विचे तो अनू पंजाब जे जंगल मिलुगा पूरे पंजाब दे विचे सिर्फ 6% पंजाबी जोग्रफिकल लैंड दे विचे 6% करीब मैक्सिमूम 6% कह रहे हैं सिक्स परसेंट दे करीब तानू फॉरेस्ट मिलेगा हुन इदे विचे आपा गलगरी आले डिस्ट्रिक में तो दस्ते ने इनना दे विचे तानू फॉरेस्ट देखनू मिल दे हैं फॉरेस्ट दे उन्जदा बहुत ज्यादा एडवांटेज हों देने लेकिन इस सारी ची देता साइर्ट बाधा ने पंजाब दे विच फेर नैशनल पार्क नीशनल परक नहीं ना सिसनुक्यर कर सकीए गया आवा रामसर साइट ने मतलब डिटनोँ आपा वेर्ट लेंड साइटस कहने है थो पंजाब बी टोटल चे वेट लेंड साइट ने जिदे वीच आपा मतलब एक रामसर कन्वेंशन होया सी 1971 जोकी 74 दा साइन हो गया सी एरान डेक शहर है रामसर ओदे वीच वेट लेंड साइट्स नूँ प्रिजर्व करके रखना है अपनी से कंट्री लेए बीच ओधली रामसर कन्वेंशन सहुं दिया ने जो वैन्द साइट्स देले है हर सल 2 फरवरी वीट्लनost मनाया जयांदा है है पंजाब बिच्छ देखो शे वैक्टले पाराथ दिख्छ आज त Rebel करिए पुरे इंडिया तो टाल 42 ने पंजाब देवीच चोशे ने पंजाब दोЕ साइड रूपड वेटलेंट साइड कपलेंड साइड फिरुस्तो बाद गुर्दासपूर वेटलेंड सा ब्यास मेतर वेकलेंड सीओ छे वेटलेंड साइड मैं दूबारा वी दीज्ञ hra सब्स Fr positivity सबस्माति राम और वावर मिल्टी सजें सबस्ट रामसर ते सब्सक्राइब करिए आपा जैसे सब्सक्राइब न मिलेगी स्टो और यह हो कैंघ्वेट्स पूर्धस यह मिलेगी sıद्ट एक करद संसर्श चेह सिख्ष्ष वेट्लेट्स विच मिलेगी जो नियर अम्रिस ते मिल जाएगी सारे पॉइंट्स चंगी दर समझ आगे होंगे आज दे इस लेक्चर दे वीच आपा बहुत इंट्रस्टीं इंपॉर्टन टॉपिक कवर किते ने सब तो पहला पंजाब नू समझे पंजाब दी जोग्रफी लोकेशन जोग्रफिकल लोकेशन नू समझे जोग्रफी दे पंजाब देखना सी ते पंजाब देखना सी ते पंजाब देखो जोग्रफी देवीच इस वाइल टॉपिक आंदा है सो सवाइल नू कवर किता आप डैट फॉरस्ट नू कवर भी किता है पंजाब देविच जे आपा सीजन दी कल करिये पंजाब देविच समर सीजन ऑटम सीजन विंटर सीजन स्प्रिंग सीजन जो कि नॉर्मली इंडिया फिर नाल जे आपा मोंसुन दी कल करिये सो पंजाब देविच विस साउथ वेस्ट मौंसुन अनदा है सो यह थी तकरीबन जून जुन जुलाई दे मन्थ देविच मौंसुन होंदा है ते मौंसुन दा बहुत ही ज्यादा है अग्रिकल्टर सेक्टर ऑफ पंजाब नु도 श्याएंग तबहुत हैा अग्जाब देविच विद पेडि भी एकर बारे अग्रिक्प्र दे बारे भी पढ़ लांगे तो आज दा लेक्चर चंगी तरह समझ आया होगा जिदे विच आपा सार इस सट टॉपिक न चंगी तरह डेटेल से स्टड़ी किता है सो वीडियोस नूँ शेर करो, लाइक करो, कमेंट करो, सो डांट फारगेट तो प्रेस बेल आइकन एंड लास्ट एक होर इंपोर्डन पॉइंट के तुसी जादी चैनल सब्सक्राइब कर रहोगे तुसी बेल आइकन नू जरूर दबाई हो सो आई होब सारी चीजा तो अनू बिल्कूल क्लिरली समझा गी है सो मिल दे होना पा अगले सेशन दे विच सो थैंक यू एंड हैव नेस जे